नमस्कार, मैं मीरा आप सभी का अपने YouTube channel प्रेरणादायक आध्यात्मिक कहानियों में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको भगवान श्री कृष्ण की मृत्यु और यादव कुल के विनाश की कहानी सुनाने जा रही हूँ। mahabharat yuddh के उपरांत गांधारी ने भगवान श्री कृष्ण को श्राप दिया कि जिस तरह से श्री कृष्ण ने उनके संपूर्ण कुल को आपस में लड़वाकर ही नष्ट कर दिया, उसी तरह से यादवों का कुल भी आपस में लड़कर ही नष्ट हो जाएगा। महाभारत को लगभग 35 वर्ष बीत चुके थे। यादव अपनी शक्ति के अहंकार में स्वच्छंद और मर्यादा रहित व्यवहार करने लगे थे। वे अपना अधिकतर समय भोग विलास और मदिरापान में ही गुजार देते थे। द्वारका में हर रात जश्न की रात होने लगी। ऐसा लगता था जैसे यादवों की नौजवान पीढ़ी अपने सभी संस्कार और सभी नैतिकता बिल्कुल भूल चुकी थी। एक बार द्वारका के नगर पर एक ऋषि का आगमन हुआ तो भगवान श्री कृष्ण के पुत्र सांभा अपने कुछ मित्रों और अपने कुछ भाइयों के साथ उनसे मिलने के लिए नगर द्वार पर गए। वहां जाकर सांभा को महर्षि से हंसी ठिठोली करने की सूची, तो उसने एक गर्भवती महिला का रूप धारण किया और ऋषि से जाकर पूछा कि हे महर्षि, मुझे पुत्र की प्राप्ति होगी या पुत्री की? महर्षि तो सब जानते थे, उन्होंने सांभा को पहचान लिया। उन्हें सांभा का यह अभद्र व्यवहार बिल्कुल अच्छा नहीं लगा और उन्हें बहुत क्रोध आया। उन्होंने क्रोध में आकर सांभा को श्राप दिया कि तुम्हें एक लोहे का गधा पैदा होगा जो तुम्हारा और तुम्हारे पूरे कुल के विनाश का कारण बनेगा। थोड़े समय पश्चात सांभा ने सचमुच एक लोहे के गधे को जन्म दिया। सांभा तो बड़ा घबराया। उसे लगा कि ऋषि का श्राप जल्द ही फलित होने वाला है, तो उसने लोहे के गधे के टुकड़े टुकड़े कर दिए और उसे चकनाचूर करके समुद्र में फेंक दिया। परंतु एक लोहे का टुकड़ा समुद्र तट पर गिरा रह गया। अगले दिन जरा नाम का एक शिकारी समुद्र तट से गुजर रहा था, तो उसने सूर्य की रोशनी में चमकते हुए उस लोहे के टुकड़े को देखा। उसने उसे उठा लिया और फिर उसे गढ़कर उसने अपने लिए एक तीर बना लिया। लोहे के गधे के अन्य टुकड़े जो सांभा ने चूर चूर करके समुद्र में फेंक दिए थे, वे भी एक एक करके समुद्र लहरों के साथ वापस समुद्र तट पर आ गए और उनसे एक वृक्ष की उत्पत्ति हुई। उस वृक्ष के सभी टहनियां वज्र के समान मजबूत, वज्र के समान कठोर थी। एक शाम को हर रोज की तरह द्वारका में जश्न मनाया जा रहा था। सभी लोग संगीत, नृत्य और मदिरा का लुत्फ उठा रहे थे।
नशे में चूर होकर सात्यकी, जो कि mahabharat yuddh में पांडवों की तरफ से लड़े थे और अर्जुन के शिष्य थे, वे कृतवर्मा से उलझ गए। कृतवर्मा mahabharat yuddh में कौरवों की तरफ से लड़े थे और अंत तक जीवित रहे थे। सात्यकी ने कृतवर्मा को कहा कि तुम तो बड़े कायर हो, महाभारत के युद्ध में तुमने किसी भी महायोद्धा से कभी द्वंद्व नहीं किया, तुम तो केवल अपने को बचाते चले गए और यही कारण है कि तुम युद्ध के अंत तक जीवित रहे। यह बात कृतवर्मा को तीर की तरह चुभ गई। कृतवर्मा ने सात्यकी को कहा कि तुम भी क्या बात करते हो, तुमने तो भूरी सरवा को उस समय मारा था जब उसका एक हाथ कटा हुआ था और वो बिल्कुल निहत्था था। कायर तो तुम हो, तुम तो क्षत्रिय योद्धा कहलाने के लायक भी नहीं हो। तभी सात्यकी ने कृतवर्मा का सिर धड़ से अलग कर दिया और वहां पर उपस्थित सभी लोग दो गुटों में बट गए और उनमें युद्ध प्रारंभ हो गया। तभी वहां पर श्री कृष्ण और बलराम आए। उन्होंने संभावित खतरे को पहचानते हुए सभी के अस्त्र शस्त्र छीन लिए और सभी को चेतावनी दी कि सभी लोग मदिरा पान और अन्य व्यसन छोड़कर मर्यादित व्यवहार करें। श्री कृष्ण और बलराम तो मामला शांत कर कर वहां से चले गए, परंतु यादव शांत न हुए। थोड़े समय पश्चात उनमें फिर से बहस छिड़ गई और वे एक दूसरे को भला बुरा कहते हुए महल से बाहर निकलकर समुद्र तट पर पहुंच गए। समुद्र तट पर पहुंचने के बाद उन्होंने एक वृक्ष की टहनियां तोड़ी और एक दूसरे को पीटना शुरू कर दिया। यह वही वृक्ष था जो लोहे के गधे के अवशेषों से उत्पन्न हुआ था और जिसकी शाखाएं वज्र के समान कठोर थी। श्री कृष्ण और बलराम को छोड़कर यादव कुल के सभी पुरुषों ने उस वृक्ष की टहनियों से पीट पीट कर एक दूसरे को मार डाला। अपने कुल की ऐसी दुर्दशा देखकर, बच्चों और विधवाओं के विलाप को देखकर बलराम ने समाधि में बैठकर अपने प्राण भी त्याग दिए और वे अपने शेष नाग के रूप में विलीन हो गए। इस सब के उपरांत भगवान श्री कृष्ण भी अपना महल छोड़कर जंगल में चले गए। वे एक वृक्ष के नीचे बैठकर धीरे-धीरे अपना एक पैर हिला रहे थे। तभी वहां पर छिपे हुए एक शिकारी ने देखा तो उसे लगा कि जैसे वहां पर कोई हिरण है। शिकारी ने अपना तीर निशाने पर साधा और तीर सीधा आकर भगवान श्री कृष्ण की एड़ी में लगा। यह वही शिकारी था जिसने लोहे के गधे के टुकड़े को समुद्र तट से उठाया था और यह वही तीर था जो उस लोहे के टुकड़े से बनाया गया था। शिकारी दौड़ता हुआ अपने शिकार के पास पहुंचा।
जब शिकारी ने हिरण की बजाय भगवान श्री कृष्ण को वहां पाया तो वह बड़ा व्यथित हुआ। भगवान श्री कृष्ण ने उस शिकारी से कहा कि तुम शोक न मनाओ, यह सब पहले से ही निर्धारित था। तुम पूर्व जन्म में किष्किंधा के राजा और सुग्रीव के बड़े भाई बाली थे और मैंने तुम्हारा वध पेड़ की आड़ से किया था। आज वह हिसाब किताब पूर्ण हुआ। और यह कहकर भगवान श्री कृष्ण ने अपनी आंखें बंद कर ली। इस तरह से ऋषि के श्राप और गांधारी के श्राप के अनुसार यादव कुल का संपूर्ण विनाश हो गया। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।